नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं डॉक्टर अमित चक्रवर्ती, मैं साइकॉन ग्रुप ऑफ कंपनीज का डायरेक्टर हूं और portable UPVC window manufacturing machines का इन्वेंटर हूं। अगर आप यूपीवीसी विंडो और डोर का फैक्ट्री बिठाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम लोग फुल्ली पोर्टेबल यूपीवीसी विंडो और डोर का मशीन्स बनाते हैं। उन मशीनों को आपको चलाना सिखा देते हैं और उसके साथ-साथ पूरे भारत का रॉ मटेरियल सप्लायर्स का फुल कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आपको प्रोवाइड कर देते हैं ताकि आपको आपका फैक्ट्री शुरू करने में कोई भी दिक्कत ना आए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज एक टॉपिक को लेके बात करेंगे जिसको लेके बहुत सारे लोगों का बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है और वो है Series. जी हाँ, यूपीवीसी में ये Series क्या होता है। प्रोफाइल कंपनियों से अगर आप बात करने जाओ तो वो बताते हैं फलाना Series का माल है, ये फलाना Series का माल है। ये Series भला होता क्या है, ये आज हम लोग अच्छे से समझेंगे। और ये भी हम लोगों को देखने को मिलता है कि अलग-अलग कंपनी का अगर सेम Series भी हुआ तो उनका भी अलग-अलग वेट होता है। मतलब अगर कोई प्रोफाइल 60 Series का है, 2 ट्रैक का फ्रेम है और वो 60 Series का है, तो ए कंपनी का वेट अलग है, बी कंपनी का वेट अलग है, सी कंपनी का वेट अलग है। तो अगर तीनों ही 60 Series का माल है, उसके बाद भी तीनों में वेट में फ़र्क क्यों है? तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले Series क्या होता है। अब जब भी आप कोई प्रोफाइल को देखते हो और साइड से उसको, मतलब क्रॉस सेक्शन के डायमीटर से देखते हो, तब आपको दिखेगा कि प्रोफाइल का एक चौड़ाई होता है। अगर आप उस चौड़ाई को नाप के देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो प्रोफाइल का चौड़ाई है वही उसका Series होता है। मतलब अगर 2 ट्रैक का फ्रेम है और उसका चौड़ाई अगर 60 मिलीमीटर है तो मतलब ये 60 Series का प्रोफाइल है। अब 60 Series का प्रोफाइल या दूसरा कोई Series का प्रोफाइल हमेशा इससे तय होता है कि वो मटेरियल का फ्रेम का चौड़ाई क्या है। मतलब अगर 2 ट्रैक का Series है और वो 60 Series का माल है तो फ्रेम की चौड़ाई डिसाइड करेगा कि उसका Series क्या होगा। जैसे कि ज़्यादातर 3 ट्रैक का फ्रेम का चौड़ाई होता है 112 मिलीमीटर, इसीलिए 3 ट्रैक का फ्रेम को बोला जाता है 112 एम एम Series. अब ये अलग-अलग कंपनी का अलग-अलग चौड़ाई होता हो सकता है और उसके हिसाब से Series बदलता रहेगा। जैसे अगर 2 ट्रैक का फ्रेम है तो 60 Series में भी आता है, 55 एम एम Series में भी आता है, अब तो कुछ-कुछ 45 एम एम Series में भी आने लगा है। तो इस हिसाब से अलग-अलग मटेरियल का, अलग-अलग कंपनी का आप अलग-अलग Series इस हिसाब से निकाल सकते हो। तो आशा करता हूँ कि Series का बात तो आपको क्लियर हो गया है। अब दूसरा बात कि 60 mm Series का अगर फलाना कोई कंपनी है और उनका पर मीटर वेट एक किलो है, तो दूसरा कोई कंपनी का पर मीटर वेट एक किलो 200 ग्राम क्यों है? ये इसलिए है क्योंकि Series ये डिसाइड करता है कि फ्रेम का चौड़ाई क्या है, पर उसका हाइट नहीं डिसाइड करता। अगर फलाना कंपनी का फ्रेम चौड़ाई में 60 mm Series है, मतलब उसका चौड़ाई 60 mm है, तो उसका हाइट 50 mm हो ही सकता है। और दूसरे कंपनी का चौड़ाई अगर 60 mm है तो उसका हाइट भी 60 mm हो सकता है। तो अब जब हाइट चेंज हो गया तो अंदर का मटेरियल भी तो कम बेसी हो गया। तो इसीलिए ए कंपनी का माल में एक किलो पर मीटर वेट आ रहा था और बी कंपनी का माल में एक किलो 200 ग्राम पर मीटर वेट आ रहा था। तो आशा करता हूँ कि ये बेसिक सा चीज़ आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है। और आज के वीडियो के लिए इतना ही, आगे फिर मिलेंगे ऐसे ही एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। जय हिंद।